हलो नमश्कार आप सभी का स्वागत है कुकिंग चैनल पैंटू प्लेट में आज मैं फिर से आपके सामने एक गुजरात की स्नैक रेसिपी लेकर आई हूँ गुजरात में हर घर में बनती है साती सात में एक स्ट्रीट फूड भी है ये यह बहुत ही जादा है और यह बहुत कम तेल में बनती है तो आज हम बनाने वाले हैं अमीरी ख्मन अगर आपको गुजरात की स्नैक रेसिपी पसंद आती है तो जरूर हिट कीजे लाइक बटन और अगर आप नहीं हो मेरे चैनल में और आपको मेरे चैनल पसंद आता है तो जरूर सब्सक्राइब कीजेगा और नोटिफिकेशन बेल बटन अन करना ना भूलिए क्योंकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको एक मेसेज आ जाएगा कि मैंने आज वीडियो अपलोड किया है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं अमीरी खमन हमने यहाँ पे आधा कप चना दाल लिया है इसे हमने धोलिया है और पानी में हम गला के रख देंगे और इसे फूने के लिए 5-6 घंटे के लिए रख देंगे 6 घंटे बाद हमने पानी को हटा दिया है और चना दाल काफी फूल चुका है अब चना दाल को हम मिक्सर जार में डाल देंगे साथी साथ में इसमें एक चोथाई कप दही डाल देंगे दही यहाँ पे जादा खटी नहीं होनी चाहिए हम चना दाल को पीश लेंगे हमने यहाँ पे चना दाल का पेश तयार कर दिया है हम इसे बंद कर लेंगे और किसी गरम जगा पर इसे रख देंगे तो इसे हम अगले दिन चेक करेंगे मैंने यहां पर रात को पीश कर रखा है तो इसका मतब यह है कि सुबे मैं चेक करूँगी तो देखें यहां पर चना दाल में खमीर आ चुकी है इसे अब हम बाउल में पलट लेंगे अब इसमें हम दो तीखी हरीमेश और आधा इन्स से कम अद्रक हमने दरदरा पीस लिया है तो इसे अब हम डाल देंगे चुटकी भर हींग चुटकी भर हल्दी अब सभी चीजों को अच्छे से हम मिला लेंगे Mixer jar में तीन चमच पानी डाल देंगे और बाल में पलट लेंगे और इसे हमें अच्छे से मिला लेना है साथी साथ में इसमें हलका साम नमग डाल देंगे एक तिब्ल स्पून शक्कर का पाउडर आप यहाँ पर इस शक्कर के दाने भी डाल सकते हो और अच्छे से मिला लेना है हमें एक टेबल स्पून तेल डाल देंगे हम यहाँ पर मुमफली का तेल का इस्तमाल कर रहे हैं इससे जो खमन है काफी फलफी बनता है आधा चोटा चमच इनो फ्रूट डाल लेंगे और अच्छे से हमें इसे मिला लेना है हमने यहां पर साचे को चिकना कर लिया है तेल से और खमन का जो बैटर है पलट लेंगे और इसे समान कर लेंगे यानि की इवन कर लेंगे यहां पे बरतन में हमने पानी को उबाल लिया है तो साचे को हम यहां पे रख देंगे और धीमी आच पर 20 मिर तक हम इसे भाब देंगे यहाँ पे करीबन 20-25 मिट का वक्त हो चुका है हम यहाँ पे खमन को चेक कर लेते हैं तो देखे खमन पक चुका है आप इसे किनारे देख रहे हो यह बर्तन से अलग हो चुका है हम यहाँ पे स्कीवर की सायता से चेक कर लेते हैं तो देखे एकदम clear निकला है तो gas को हम यहाँ पर बंद कर लेंगे और खमन को हलका गुनगुना गरम होने तक का इंतजार कर लेना है यहाँ पर खमन हलका गुनगुना सा गरम है हम यहाँ पर छूरी की सायता से इसे किनारे को release कर लेंगे हम यहाँ पे इसे लंबे और आड़े काट लेंगे हमें यहाँ पे बहुत इव स्पेस्फिक नहीं होना है काटने में तो हमने यहाँ पे काट लिया है तो जिसे कि आप देख सकते हो खमन काफी स्पंजी बना है और साथ इसाथ में जालिदार भी लेकिन हम यहाँ पे तड़का नहीं देने वाले हैं क्योंकि हम यहाँ पे अमीरी खमन बनाने वाले हैं यानि कि सेफ खमन बनाने वाले हैं इसलिए हलके हलके हातों से इसे हमें मसल लेना है खमन को हमने यहाँ पे मसल लिया है अब इसके अंदर हम दो बड़े चमच शकर का पाउडर डाल देंगे और अच्छे से हमें इसे मिला लेना है आधा कटवा नीवू का रस डाल कर मिला लेंगे हम यहाँ पे तड़का बरतन में दो टेबल स्पून तेल डाल देंगे आज को यहाँ पे हमें धीमा रखना है जैसे ही तेल यहाँ पे हलका सा गरम हो जाएगा इसमें हम एक चोथा चोटा चमच हीन पाउडर आधा चोटा चमच राई एक कटिवी हरीमिट डाल कर आज को हम बंद कर देंगे अब इसमें अच्छछ़ से म actively देंगे तो अमिड़ि खoglo में जो आखरी चीज़ है वह हम डाल देंगे और अच्छ़ में सेव की मातरा बहुत ज्यादा भी डाल सकते आपके चॉइस के उपर है फ्रेश कसावा नारिल अनार के दाने कटा हुआ हराधनिया यहां पर अमेरी खमन पर पढ़ने वाली जो हरी चटनी है वो हमने त्यार कर ली है हम यहां पर खाते वक इस चटनी को खमन के उपर पहला लेंगे इसके साथ ही हमें खाना है मैं उमीद क करती हूं आपको यह अमीरी खमन यानि की जो सेफ खमन है उसकी रेस्पी पसंद आई होगी यह बहुत ही आसान तरीके से बन चाती है आप चाहो तो यहां पर खमन को तड़का दे सकते हो या फिर आप इसका चूरा बनाके अमीरी खमन तयार कर सकते हो यह टो इन वन है जो आपको पसंदो वैसा आप कर सकते हो तो मैं उमीद करती हूं आपको यह बहुत ही आसान तरीके से सेफ खमनी यानि की अमीरी खमन की रेस्पी पसंद आई होगी आप जरूर घर पर ट्राइक कीजिएगा और आपका मुवली फीडबैक दीजिएगा शुक्रिया धन्यवाद हमेशे की तरह आज का दिन भी आपका लाप करी रहें